नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना की दूसरी लहर से प्रभावितों में 45 साल से कम के अधिक लोग। देश में कोरोना की दूसरी रफ्तार रुकने का नाम नहीं ले रही है। रोज संक्रमण के मामले नया रिकॉर्ड बना रहे हैं। ऐसे में वैक्सीनेशन को सबके लिए करने की मांग और तेज हो गई है। बता दें, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने फिर मांग की है कि कोरोना का टीका सबके लिए उपलब्ध कराया जाए। अरविंद केजरीवाल ने बताया कि दिल्ली में इस बार संक्रमण के शिकार होने वाले में पैंसठ प्रतिशत पैंतालीस साल से कम के हैं। वहीं अन्य राज्यों में भी यह देखा गया है कि कम आयु वर्ग के लोग इस बीमारी के शिकार ज़्यादा हो रहे हैं। जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं परीक्षा के लिए खास तैयारी। जैक बोर्ड ने कोरोना की गाइडलाइन के पालन के लिए सभी परीक्षा केंद्र पर नोडल पदाधिकारी नियुक्त किए जाएंगे। बता दें, सभी डीईओ को इसकी प्रक्रिया पूरी करने को कहा गया है। नोडल पदाधिकारी डीईओ को रिपोर्ट करेंगे। जैक के सचिव महीप कुमार सिंह के साथ शनिवार को हुई सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों की बैठक में यह निर्णय लिया गया। बता दें, बैठक में चार मई से शुरू होने वाली मैट्रिक व इंटर की परीक्षाओं की तैयारी की समीक्षा की गई। मैट्रिक इंटर रिजल्ट जुलाई अंत तक। मैट्रिक व इंटर की कॉपियों की जांच 15 जून तक शुरू हो सकती है। बता दें, रिजल्ट जुलाई के अंत या अगस्त के पहले हफ्ते तक आ सकता है। कॉपियों की जांच के लिए डीईओ से शिक्षकों के नाम मांगे गए हैं। बता दें, मई में रिटायर हो रहे शिक्षकों के नाम कॉपियों के मूल्यांकन के लिए नहीं लिए जाएंगे। वहीं सभी परीक्षा केंद्रों पर एक या दो कमरे रिजर्व रखने को कहा गया है। बता दें, अगर परीक्षा के दौरान किसी परीक्षार्थी में कोरोना संक्रमण के लक्षण दिखे तो उसे अलग से परीक्षा दिलाने की व्यवस्था की जा सके। झारखंड के अठहत्तर हजार किसानों की कर्ज माफी के 300 करोड़ रुपए फंसे। अठहत्तर हजार किसानों की कर्ज माफी से जुड़ा 300 करोड़ रुपए का बिल 31 मार्च को ट्रेजरी में फंस गया है। बता दें, सरकार द्वारा भेजे गए बिल को ट्रेजरी ऑफिसर ने पास कर दिया, लेकिन उसे बैंक में नहीं भेजा। इससे अठहत्तर हजार से अधिक किसानों को वित्तीय वर्ष 2020-21 में कर्ज माफी का लाभ नहीं मिल सका। निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार बिल को पास करने के बाद उसे बैंक में भेजना था। इसका विस्तृत ब्यौरा बैंक को भेजने के बाद कर्ज माफी की रकम संबंधित किसान के खाते में ट्रांसफर होनी थी। ट्रेजरी ऑफिसर ने कर्ज माफी से जुड़े बिल को पास कर लिया, लेकिन तकनीकी कारणों से उसे बैंक को नहीं भेजा। इससे किसानों को कर्ज माफी का लाभ नहीं मिल सका। रांची सदर अस्पताल कोविड अस्पताल घोषित। रांची के सदर अस्पताल को कोविड अस्पताल घोषित कर दिया गया है। बताते रविवार को रांची डीसी छवि रंजन ने सदर अस्पताल का निरीक्षण किया। इस दौरान उन्होंने कोरोना मरीजों के इलाज के लिए अस्पताल में की गई व्यवस्था का बारीकी से मुआयना किया। साथ ही उन्होंने संबंधित पदाधिकारियों को अस्पताल में संक्रमित मरीजों के इलाज के लिए और बेहतर व्यवस्था करने के निर्देश भी दिए। इसके अलावा अस्पताल में बेड की संख्या बढ़ाने को लेकर भी दिशा निर्देश दिए।
रेलवे स्टेशन पर वर्तमान हालात में नहीं करा सकते शारीरिक दूरी का पालन, आरपीएफ आईजी। आरपीएफ के आईजी डीबी कसरा ने कहा कि रेलवे स्टेशनों पर अभी यात्रियों की भीड़ उमड़ रही है, इसलिए शारीरिक दूरी का पालन करना काफ़ी कठिन काम है। रेलवे स्टेशन का परिसर पहले से ही काफ़ी छोटा है। इतने छोटे परिसर में अगर अधिक यात्री आ जाए तो शारीरिक दूरी का पालन कैसे कराया जा सकता है। उन्होंने रेलवे स्टेशन पर शारीरिक दूरी का पालन कराने से हाथ खड़े कर दिए हैं। कोरोना संक्रमितों की कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग के लिए रांची पुलिस ने बनाई स्पेशल टीम। कोरोना संक्रमण के बढ़ते रफ्तार को देखते हुए रांची पुलिस ने भी कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग के लिए अलग टीम का गठन किया है। बता दें 20 पुलिसकर्मियों की एक टीम का गठन किया गया है, जिसका काम कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग का होगा। इस टीम का नोडल ऑफिसर सदर डीएसपी प्रभात रंजन को बनाया गया है। कोरोना महामारी को रोकने के लिए रांची पुलिस दिन रात मेहनत कर रही है। कोरोना से बचाव के लिए मास्क अनिवार्य, बोकारो दंडाधिकारी। बोकारो ज़िले में लगातार बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के प्रकोप को देखते हुए उपायुक्त के निर्देश पर बोकारो के विभिन्न चौक चौराहे एवं बाजारों में सघन मास्क चेकिंग अभियान तीन दिनों से चलाया जा रहा है। बता दें, इस दौरान मोटरसाइकिल, बस, ऑटो एवं कारों का विशेष रूप से चेकिंग किया गया। निरीक्षण क्रम में लोगों को कोविड नियमों के अनुपालन व मास्क के उपयोग के प्रति सतर्क, सजग व सावधान किया गया। 250 यात्रियों को लेकर मुंबई से चली स्पेशल ट्रेन, रांची स्टेशन पर उतरे सिर्फ़ 25 यात्री। मुंबई से खुली सुपर फास्ट स्पेशल ट्रेन के रविवार को रांची स्टेशन पहुँचने के बाद अजीबोगरीब नज़ारा देखने को मिला। बता दें, जिस स्पेशल ट्रेन के आगमन को लेकर रेल और जिला प्रशासन की ओर से कोरोना जाँच को लेकर इतनी ज़्यादा तैयारियाँ चल रही थी, उस ट्रेन से महज 25 यात्री ही रांची रेलवे स्टेशन पर उतरे। हालाँकि शुरुआत में स्टेशन पर सिर्फ़ 10 यात्रियों के उतरने की ही जानकारी मिली, लेकिन बाद में रांची रेल मंडल के सीपीआरओ नीरज कुमार ने स्टेशन पर कुल 25 यात्रियों के उतरने की जानकारी दी है। झारखंड में बाईस सौ छियानवे नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से एक हज़ार छिहत्तर, बोकारो से संतावन, चातरा दस, देवघर चौंसठ, धनबाद छियालीस, दुमका एक सौ अट्ठाईस, पूर्वी सिंहभूम तीन सौ बासठ, गढ़वा बीस, गिरिडीह पाँच, गोड्डा पैंतालीस, गुमला तीस, हजारीबाग छियासठ, जामताड़ा चौवालीस, खूंटी छब्बीस, कोडरमा सत्तर, लातेहार बयालीस, लोहरदगा पच्चीस, पाकुड़ छब्बीस, पलामू से तीन, रामगढ़ तिरपन, साहेबगंज पचपन, सरायकेला छः, सिमडेगा दस, पश्चिमी सिंहभूम से सत्ताईस मरीज़ मिले हैं। बता दें, झारखंड में रविवार को इक्कीस लोगों की मौत हुई है, जो रांची से चौदह, धनबाद से एक, पूर्वी सिंहभूम से चार, गोड्डा से एक और पाकुड़ से एक शामिल हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या बारह सौ तेरह है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या तेरह हज़ार नौ सौ तैंतीस है। भारत में एक लाख उनहत्तर हज़ार नौ सौ चौदह नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख सत्तर हज़ार दो सौ नौ है, वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या ग्यारह लाख पंचानवे हज़ार नौ सौ साठ है। बता दें, भारत में पचहत्तर हज़ार तीन सौ अस्सी लोग स्वस्थ हुए, वहीं झारखंड में रविवार को छह सौ पैंतीस लोग स्वस्थ हुए।
झारखंड से जांच के लिए भुवनेश्वर भेजे गए उनसठ सौ एक नमूने। स्वास्थ्य विभाग ने रविवार को उनसठ सौ एक सैंपल झारखंड से आईसीएमआर भुवनेश्वर आरटीपीसीआर जांच के लिए भेजा है। बता दें, इसमें रांची जिले के आईआरएल इटकी लैब से उन्नीस सौ चौवन, खूंटी जिला के खूंटी सदर अस्पताल से छः सौ बानवे, वहीं रांची जिला के सदर अस्पताल से बारह सौ चौरानवे सैंपल व हजारीबाग के microbiology lab medical college Hazaribagh से उन्नीस सौ इकसठ सैंपल शामिल हैं। भाजपा को मिल रहे जन समर्थन से हेमंत सरकार डरी, बाबूलाल मरांडी। मधुपुर विधानसभा उपचुनाव में भाजपा को मिल रहे जन समर्थन से गठबंधन की हेमंत सरकार डर गई है। यही कारण है कि झारखंड राज्य के मुख्यमंत्री को राजकाज छोड़कर मधुपुर के गलियों का खाक छानना पड़ रहा है। यह बात भाजपा नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने रविवार को कोल्हान मोड़ पर चुनावी जनसभा में कही। उन्होंने कहा कि हेमंत सरकार ने डेढ़ साल बीतने के बाद भी एक भी वादा पूरा नहीं किया है। Speak up on vaccine for all social media अभियान में हिस्सा लेगी झारखंड कांग्रेस। झारखंड प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष डॉक्टर रामेश्वर उरांव के नेतृत्व में speak up on vaccine for all social media अभियान के तहत 12 अप्रैल को पार्टी के सभी नेता, विधायक, मंत्री व पदाधिकारी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वीडियो अपलोड कर केंद्र सरकार एवं प्रधानमंत्री तक अपनी बात पहुंचाएंगे। झारखंड प्रदेश कांग्रेस के प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे, लाल किशोर नाथ शाहदेव और राजेश गुप्ता ने रविवार को यह बात कही। स्वास्थ्य सचिव ने टीकाकरण केंद्र का किया निरीक्षण। स्वास्थ्य सचिव के के सोन ने रविवार को नामकुम में बने टीकाकरण केंद्र का निरीक्षण किया। बता दें, इस दौरान उन्होंने वहां उपस्थित स्वास्थ्य कर्मियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। उल्लेखनीय है कि टीकाकरण केंद्र में 45 वर्ष से ऊपर के लोगों को टीका लगाया जा रहा है। देवघर उपायुक्त ने किया रक्तदान। देवघर उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री ने रविवार को भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी के तत्वाधान में आयोजित रक्तदान शिविर की शुरुआत की। इस मौके पर उन्होंने रक्तदान भी किया। उपायुक्त ने लोगों को रक्तदान करने के लिए प्रेरित करते हुए कहा कि रक्तदान करके न सिर्फ किसी की जिंदगी बचाने जैसी अनमोल खुशी मिलती है, बल्कि इससे हमारी सेहत को भी लाभ पहुंचता है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से कोरोना की दवा उपलब्ध कराने का आग्रह। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने रविवार को फोन पर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन से बात कर कोरोना के इलाज वाली दवा उपलब्ध कराने का आग्रह किया। स्वास्थ्य मंत्री ने राज्य में चल रहे वैक्सीन के बारे में जानकारी दी और उपलब्धता की कमी की बात कही। उन्होंने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री को बताया कि राज्य में टोसिलीजुमाब और रेमडेसिविर सहित अन्य कोरोना इलाज के दवाओं और इंजेक्शन की भारी कमी है, जिससे कोरोना मरीजों के इलाज में दिक्कत आ रही है।
लोहरदगा में वर्दी मेरा जुनून प्रशिक्षण शाखा का उद्घाटन। लोहरदगा जिले के भकसो गांव में युवाओं को पुलिस एवं सेना में भर्ती के लिए प्रशिक्षण देने के उद्देश्य से वर्दी मेरा जुनून की एक शाखा खोली गई है। बता दें, भंडारा थाना प्रभारी अभिषेक कुमार तिवारी, पुलिस अवर निरीक्षक दीपक कुमार ओझा एवं ट्रैफिक प्रभारी संतोष कुमार यादव ने दीप प्रज्वलित कर प्रशिक्षण शाखा का उद्घाटन किया। इस दौरान युवाओं को प्रोत्साहित करने के लिए दौड़ प्रतियोगिता हुई। दौड़ में प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय स्थान प्राप्त करने वालों को रनिंग सूट, ट्रैक सूट एवं मेडल से सम्मानित भी किया गया। झारखंड सचिवालय में संक्रमण का सिलसिला जारी। झारखंड सचिवालय के पदाधिकारियों में कोरोना संक्रमण का केस मिलने का सिलसिला रविवार को भी जारी रहा। विभिन्न विभागों में 20 से अधिक पदाधिकारियों और कर्मियों की सैंपल जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई, जिनमें संयुक्त सचिव स्तर के अधिकारी भी हैं। बता दें, कई पदाधिकारियों के परिवार के सदस्य भी संक्रमित बताए जा रहे हैं। सचिवालय सेवा संघ ने सरकार से सचिवालय में साप्ताहिक रोस्टर व्यवस्था लागू करने की मांग की है। शिक्षकों ने दोहराई पुरानी पेंशन बहाली की मांग। झारखंड लोक सेवा आयोग रांची द्वारा आयोजित प्रारंभिक शिक्षक चयन प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर चयनित शिक्षकों के लिए पुरानी पेंशन योजना लागू करने को लेकर झारखंड प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ की ऑनलाइन बैठक रविवार को हुई। बता दें, 2005 में नियुक्त प्राथमिक शिक्षकों की ओर से कहा गया कि एक ही विज्ञापन के तहत 2003 और 2005 में नियुक्ति हुई है। इसके तहत 2003-4 में नियुक्त शिक्षकों को पुरानी पेंशन का लाभ देने के लिए विभाग तैयार होता दिखाई दे रहा है, लेकिन उसी विज्ञापन के तहत बाद में नियुक्त हुए शिक्षकों के साथ शिक्षा विभाग द्वारा भेदभाव किया जा रहा है। भाकपा माओवादियों की ईआरबी ने 26 अप्रैल को बुलाया भारत बंद। भाकपा माओवादियों के ईस्टर्न रीजनल ब्यूरो ने 26 अप्रैल को भारत बंद बुलाया है। बता दें, ईआरबी के प्रवक्ता संकेत ने रविवार को इस संबंध में प्रेस बयान जारी कर कहा कि आरएसएस और भाकपा की मौजूदा सरकार को नेस्तनाबूद करने की जरूरत है। केंद्र पर आदिवासी मूलवासी जनता के साथ साजिश का आरोप लगाते हुए विरोध स्वरूप 26 अप्रैल को भारत बंद बुलाने की बात कही गई। पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी के पुत्र समेत 20 लोगों की हत्या का आरोपी नक्सली गिरफ्तार। देवरिया के चिलखारी मैदान में पूर्व सीएम बाबूलाल मरांडी के पुत्र अनूप मरांडी समेत 20 लोगों की गोली मारकर हत्या कर देने के मामले नामजद नक्सली कोल्हा यादव को गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें, उसे गिरिडीह के भेलवा घाटी थाना पुलिस ने रविवार को बिहार के जमुई जिले के चरका पत्थल थाना क्षेत्र के उसके गांव बिशुनपुर से गिरफ्तार कर लिया है। यह मामला 26 अक्टूबर 2007 को हुआ था। जमशेदपुर में 46 छात्र कोरोना पॉजिटिव। जमशेदपुर के प्रमुख business school Xavier school of management के 46 विद्यार्थी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इसके बाद से परिसर को कंटेनमेंट जोन घोषित करते हुए सील कर दिया गया है। बता दें, सभी छात्रों को परिसर में ही क्वारंटीन कर दिया गया है। डॉक्टरों की देखरेख में उनकी निगरानी की जा रही है।
वैक्सीन लेने में रांची पुलिस नहीं दिखा रही दिलचस्पी। झारखंड में कोरोना की दूसरी लहर की रफ्तार बढ़ती जा रही है और इसकी चपेट में कई लोग आ रहे हैं। पुलिसकर्मी भी इसके शिकार हुए हैं। अब तक जो आंकड़ा सामने आए हैं उसमें पंद्रह पुलिसकर्मियों की मौत कोरोना से हुई है। बता दें, अब तक पाँच हज़ार छः सौ इक्यावन पुलिसकर्मी कोरोना के शिकार हो चुके हैं। इसमें से पाँच हज़ार छः सौ ग्यारह पुलिसकर्मी स्वस्थ भी हो चुके हैं। कोरोना की दूसरी लहर से पुलिसकर्मियों को कैसे बचाया जाए, इसको लेकर वैक्सीनेशन की प्रक्रिया को और दुरुस्त किया गया है। बता दें, अब तक कुल बासठ हज़ार छः सौ इकतीस पुलिसकर्मियों को वैक्सीन का पहला डोज दिया जा चुका है, जबकि वैक्सीन का दूसरा डोज लेने वाले पुलिसकर्मियों की संख्या उनचालीस हज़ार सात सौ अड़तालीस तक पहुँच चुकी है। झारखंड में कबाड़ हो रहे पाँच लाख पैंतालीस हज़ार वाहन। बढ़ते प्रदूषण पर लगाम लगाने व पर्यावरण सुरक्षित रखने के साथ वाहन उद्योग को बढ़ावा देने के लिए सरकार नई स्क्रैप नीति लागू करने वाली है। बता दें, अब यह तकरीबन तय हो चुका है कि केंद्र, राज्य सरकार व नगर निगम के पंद्रह साल पुराने वाहनों को कबाड़ में बेचा जाएगा। ऐसे पुराने वाहनों का एक अप्रैल 2022 से देश में ही कहीं भी पंजीकरण नहीं कराया जा सकेगा। हेमंत सरकार के मुख्य सचिव, गृह सचिव और स्वास्थ्य सचिव को अवमानना नोटिस। झारखंड High court के जस्टिस केपी देव की पीठ ने आदेश का अनुपालन नहीं किए जाने पर मुख्य सचिव, गृह सचिव और स्वास्थ्य सचिव को अवमानना का नोटिस जारी किया है। बता दें, अदालत ने तीनों अधिकारियों से पूछा है कि क्यों नहीं आपके खिलाफ अवमानना की कार्रवाई शुरू की जाए। इस मामले में अगली सुनवाई 13 अप्रैल को निर्धारित की गई है। बता दें, इससे पहले तीनों अधिकारियों को अलग अलग शपथ पत्र के माध्यम से अपना जवाब कोर्ट में दाखिल करना है और ऑनलाइन हाजिर भी होना है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.